नमस्कार दोशो मेरोटीब चैनल में आप लोगों का स्वागत है मैं आज आप लोगों को इस वीडियों बताने वाला हूँ कि उत्तर प्रदेश माध्यम सिख्छा सेवा बोर्ड ने टीजीटी और पीजीटी सिख्छोकों के पत के लिए एक नई अधिसूचना जारी किया है साथी साथ मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि इसके लिए आप लोग कब से कब तक अपलाई कर सकते हो इसमें सेली आप लोगों क्या दिया जाएगा इसका एकजाम कब होगा और इसका जो नोटिफिकेशन है आप लोग कहां से डाउनलोड कर सकते हो तो वीडियो को सुरू करते हैं ये जिनूट का आर्टिकल है इसमें आप लोग पढ़ सकते हो टीचर बनना है तो हो जाये तयार आगए है 15,000 से ज्यादा व्रकेंसी आगे पढ़ते हैं गौर्मेंट टीचर बनने के लिए सांदर मौका आया है दरसल उत्तर प्रदेश मध्यम सिख्छा सेवा बोड इलाहाबाद ने प्रसिख्चिस इसनातक सिख्छक और पोस्ट ग्रैजवे सिख्छक के पत के लिए एक नई अधिसूचना जारी कर दी है केंडिडेट भरती के लिए 16 मार 2021 से अधिकारिक वेफ साइट पर अवेदन कर सकते हैं यूपी सिख्छक रजिस्टेशन के लिए आखरी तारीक 11 अप्रेल 2021 है आगे पढ़ते हैं विभाग ने जारी किया नोटिफिकेशन यूपी एस इस बी टीजीटी पीजीटी भरती के तहद कुल 15199 पदों पर भरती होगी जिसमें से 12603 यूपी टीजीटी के लिए और 2595 भरतियां यूपी पीजीटी पद के लिए उपलाब्द है आगे पढ़ते हैं यूपी एस इस इस बी पीजीटी महत्पूर तारीक हैं रजिस्टेशन सुरू 16 मार्च 2021 से सुरू हो चुका है रजिस्टेशन की आकरी तारीक 11 अप्रेल 2021 है फीस पिमेंट की आकरी तारीक 13 अप्रेल 2021 अवेदन पत्र जमा करने की आकरी तारीक 15 अप्र प्रश्च्छ परिक्षा तारीक घोशना होना अभी बाकी है अभी घोशना नहीं हुआ है कि इसका एक्जाम कब होगा आगे पड़ते हैं यूपी टिजिटी पिजिटी के लिए सैक्ष्डिक योग्यता क्या होना चाहिए टिजिटी के लिए प्रसंगिक विशाय में ग्राइ इजवेज डिगरी के साथ बीएड होना चाहिए आगे पड़ते हैं यूपी टिजिटी पिजिटी आयू सीमा क्या होना चाहिए इसके लिए उमिदवार की उम्र 21 वर्श से कम नहीं होना चाहिए यूपी एस एससबी टिजिटी पिजिटी वेतन आप लोगों कितना दिया जाएगा TGT के लिए 44,900 से लेकर 1,42,400 रुपे पे लेवल 8 है और ग्रेट पे 4600 दिया जाएगा PGT के लिए 47,600 से लेकर 1,59,100 रुपे पे लेवल 8 ग्रेट पे 4800 है आगे पड़ते हैं UPTGT और PGT पदों के लिए चैन प्रिक्रिया क्या होगा तो चैन लिखित परिक्षा के अधार पर किया जाएगा UPTGT-PGT परिक्षा पेटन क्या होगा परिक्षा में इसमें 125 MCQ होंगे परिक्षा के कूल अंग 500 हैं और प्रतेक प्रस्न जो है वो 4 अंगों का होगा साथ साथ मैं आप लोग को बताने वाला था कि जो Official Notification है वो आप लोग कहां से डाउनलोड कर सकते हो तो आप लोगों को अपना Google ब्राउजर ओपन कर लेना है और यहाँ पर टाइप करना है परिक्षा.up.nic.in और इंटर कर देना है आप लोग के सामने जो Official Website है ओपन हो जाएगा आप लोगों को थोड़े नीचे आना होगा और आप लोग लेप्ट की तरब देख सकते हो तीसरे नमबर पे आप लोगों को यहाँ पर क्लिक करना है अंडर एडवर्टाइजमेंट पे दोबारा से आप लोगों को सामने एक Next Page ओपन हो जाएगा आप लोग यहाँ पर पढ कर सकते हो उत्तर प्रदेश मादमिक सिक्षा सेवा चैन बोड इसी प्रकार आप लोग भी जो नोटिफिकेशन है वो डाउनलोड कर सकते हो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो तो उमीद है आप लोगों को यह वीडियो पसंद आया होगा अगर पसंद है तो लाइक सेयर कीजिए और चैनल में अगर आप लोग नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए ताकि ऐसी काम की वीडियो जोरुत मन लोगों तक पहुंच सके इस वीडियो से रिलेड़ आपका कोई सवाल है तो मैं कमेंट बोक्स में कमेंट कीजिए ताकि हम आप लोगों के सवालों का ज